Hello guys, welcome to university update. यहाँ मिलेगी आपको ड्यू के हर कोने कोने की अपडेट। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर अपडेट आपको टाइमली मिल सके। गाइस सो गाइस, अलग अलग कोर्सेज में जो बी कॉम है, बी कॉम ऑनर्स है, बी कॉम प्रोग्राम है, बी ए ऑनर्स है, बी ए प्रोग्राम है, बी एस सी ऑनर्स है, B S B S C programme है, बी बी ए है, बी एम एस है, बी वोक है, बी टेक है, बी एल ए डी, इन सारे कोर्सेज में अलग अलग कितनी सीट्स बची हैं ये आपको सच में कहीं से नहीं पता चलेगा। एंड ये डेटा आपको निकाल के दूंगा। और गाइस, Delhi University ने ये विड्रॉ, फ्रीज एलोकेटेड सीट और reorder higher preference programme college preference, ये इन बटन का क्या, इन बटन के साथ क्या कर दिया वो बताऊंगा। और रिज़ल्ट गाइस कैसे अपडेट होगा कल, लाइक कैसे रिज़ल्ट का अपडेट मिलेगा वो बताऊंगा। CSAS Round 3 होगा या नहीं, स्पॉट राउंड कब आएंगे, क्या होगा या नहीं होगा, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो गाइस सारी चीज़ें कवर करी जाएंगी। कोना पकड़ लो घर का और बैठ जाओ आराम से और समझो इस वीडियो को, ध्यान से देखना, पूरी वीडियो देखना। तो गाइस बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले मैं आपको Delhi University की वेबसाइट पे ले चलता हूँ। ये देखो Delhi University की वेबसाइट है। अभी फ़िलहाल अगर कोई अपडेट आया वो चेक कर लेते हैं, कोई अपडेट नहीं आया गाइस अभी तक, ठीक है। तो गाइस जैसा कि आज डेट था कि लाइक आज तेईस अगस्त है ना, तो आज शाम को पाँच बजे, एग्जैक्ट शाम को पाँच बजे Delhi University ने पूरा का पूरा सिस्टम बंद कर दिया। पूरा का पूरा सिस्टम बंद कर दिया मतलब देखो, Delhi University ने सिस्टम को पूरा हैंग कर दिया, मान ली पूरा बंद कर दिया। वो बताता हूँ कैसे। देखो एक्चुअली हुआ क्या है कि वेकेंट सीट को रिलीज़ करने के बाद एक री ऑर्डर प्रेफरेंसेस का ऑप्शन था। देखो आपके पोर्टल से बताता हूँ, ज़्यादा समझ में आएगा। जैसे ही आप यहाँ व्यू बटन पे क्लिक करोगे, देखो यहाँ पे पूरा का पूरा सिस्टम क्लोज हो चुका है, विड्रॉ बटन हट चुका है, पेमेंट टर्न का ऑप्शन और अपग्रेड का, फ्रीज का, सारे के सारे ऑप्शन हटा दिए डीयू ने। तो गाइस ये विड्रॉ ऑप्शन कब आएगा और सारी चीज़ें अप, अपग्रेड का ऑप्शन कब आएगा, ये सारी चीज़ें बताऊंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब रखना ताकि टाइम टू टाइम इन्फॉर्मेशन मिलते रहे। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है वो नोटिफिकेशन ऑन कर लेना ताकि एकदम वीडियो आए और तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी ये चीज़ हो चुकी है सारी, ठीक है, ये चीज़ हो चुकी है। अभी ये बंद कर चुके हैं विड्रॉ। देखो withdraw application is close, please check website for other information, more information. मतलब वेबसाइट पे अभी कुछ अपलोड किया नहीं है इन लोगों ने, लेकिन अभी चेक करने को बोला है, ठीक है। तो अभी तो फ़िलहाल यही है। और इन लोगों ने फ्रीज़ का भी ऑप्शन हटा दिया, अपग्रेड का भी ऑप्शन हटा दिया है, पूरा सारे पोर्टल से ये सारे ऑप्शंस हट चुके होंगे।
तो ये तो गाइस हो गया आपका लाइक पूरा अपडेट की आपका अब फाइनली जो राउंड आएगा, यहाँ पे देखो जो रिजल्ट आएगा, राउंड टू का रिजल्ट आएगा। गाइस सब्सक्राइब रखो, बिल्कुल एकदम टाइमली हम लोग लाइव सेशन शुरू कर देंगे, आपका सारा डेटा चीज़ बताऊंगा वहाँ पे एग्जैक्ट एग्जैक्ट। क्योंकि अब देखो, और एक चीज़ और, जिन बच्चों को पास फर्स्ट राउंड की कट ऑफ है ना, ये जो कट ऑफ का बटन है इस पर क्लिक करके उसको पीडीएफ में सेव कर लेना, because जो फर्स्ट राउंड की कट ऑफ है ना वो हटा दी जाएगी और उसके ऊपर सेकंड राउंड की दी जाएगी, तो आप जो फ़र्क है ना उसमें डिफरेंस है वो नहीं पता कर पाओगे। इसीलिए ये कट ऑफ वाला सिस्टम आप पहले से सेव करके रखना ताकि सेकंड और फर्स्ट राउंड की कट ऑफ कंपेयर कर सको, ठीक है। ये पहले मैं बता दूं आपको, ठीक है, ये मैं भूल जाता नहीं तो मैं याद दिला दिया आपने, ठीक है। और इसके बाद हम ये देख लेते हैं, ये वेकेंट सीट पे हम चलते हैं, ठीक है। इस वेकेंट सीट में कितना क्या बचा हुआ है कोर्स वाइज देखेंगे और सारा चीज़ देखेंगे, ठीक है। सारी चीज़ें हम देखेंगे, इसमें क्या क्या कितना बचा हुआ है, एग्जैक्ट डेटा बताऊंगा। देखो तो गाइज़ ये रहा वो शीट, देखो ये शीट है, ठीक है। एक्चुअली हम यहाँ से पता करेंगे कि सबसे पहले हम बीकॉम का पता करते हैं, एक एक करके पता करते हैं, आपको पता चल जाएगा, ठीक है, उस हिसाब से, ठीक है। तो हम यहाँ पे बीकॉम लिख देते हैं, बीकॉम और बीकॉम ऑनर्स एक ही बार पता कर लेते हैं, ठीक है। बीकॉम एक पता करते हैं पहले, बीकॉम में कितनी सीट्स बची हैं, तो इसको हमने ओके कर दिया। अब यहाँ जितने भी कॉलेज में बीकॉम था देखो सारे कॉलेज लोड हो चुके हैं, ठीक है। अब यहाँ से हम पता करेंगे कि बीकॉम में कितनी सीट्स बाकी है, ठीक है। बीकॉम में देखो आपकी फॉर यहाँ सम नीचे देखो वीडियो में एकदम नीचे देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है सम 1476 सीट्स बाकी हैं बीकॉम में, ठीक है, सब मिला जुला के 1476। अब गाइस बीकॉम ऑनर्स में देख लेते हैं एक बार, एक एक करके सारे देखेंगे हम, ठीक है, एक एक करके सारे देखेंगे हम, ठीक है, एक एक करके यहाँ से सारे देख लेते हैं। सेलेक्ट से हटाओ, ठीक है, बीकॉम। अब यहाँ पे ऑनर्स वाला देख लेते हैं, ठीक है। बीकॉम देख लिया, 1407 वो पूरा देख लिया हमने। अब यहाँ ऑनर्स के देख लेते हैं, ये ऑनर्स है पूरा। तो ये सारे कॉलेजेस जिसमें ऑनर्स थे सारे सब्जेक्ट में वो लोड हो चुके हैं। अब यहाँ देखो, यहाँ पे आपका है eleven hundred thirty seven, eleven hundred thirty seven, ये नीचे सम दिखा रहा है, यहाँ पे देख सकते हो नीचे, यहाँ पे 1137 सीट्स बाकी हैं टोटल मिला के बीकॉम में, ठीक है। अब तो गाइस हम बीए ऑनर्स का देखते हैं, ठीक है, बीए ऑनर्स को देखेंगे अब सबसे पहले, ठीक है, बीए बीए, ठीक है, बीए ऑनर्स को देखेंगे सबसे पहले। ऑनर्स के मतलब जितने भी ये प्रोग्राम के ये सारे कोर्सेज हटा देंगे हम, ठीक है, प्रोग्राम के सारे कोर्सेज हटा देंगे। इसको थोड़ा सा स्ट्रेच कर लेते हैं।
Delhi University में एडमिशन लेना चाहते हो लेकिन आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, बहुत सारे यूट्यूबर्स के पास ट्राई कर लिया, सब कर लिया, लेकिन इफ़ेक्टिव कुछ नहीं मिल रहा। तो गाइज़ यहाँ आइए, ये तीन बैचेस लेके आया हूँ आपके लिए जिसमें मैं आपको अलग अलग प्रोवाइड करूँगा गाइडेंस, ठीक है। एक में पहले वाले बैच में सिक्स डबल नाइन वाले में गाइडेंस होगी सिर्फ, जिसमें मैं आपको सारी टिप एंड ट्रिक्स बताऊँगा, लेकिन करके नहीं दूंगा अपनी तरफ से प्रेफरेंस शीट में काम, ठीक है। दूसरे बैच में आपको गाइडेंस प्लस प्रेफरेंस शीट दोनों पे काम करके दूंगा मैं अपनी तरफ से फोर डब फोर्टीन नाइन में। और तीसरे में आपकी इमरजेंसी में मैं हेल्प करूंगा। इन इन पैक्स को ज्वाइन करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, टेलीग्राम पे Delhi University R E G N S O L, simple आपको टेलीग्राम ओपन करना है, अपने टेलीग्राम में लिखना Delhi University और इस ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। वहाँ आपको कैसे इसको ज्वाइन करना है वो सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ से हमें एग्जैक्ट पता चलेगा। देखो सारे कोर्सेज ऑनर्स के लोड कर देता हूँ इसमें, ठीक है। ये वाले, ये वाले, ये वाले, ये वाले ऑनर्स के सारे कोर्सेज हम लोड कर देते हैं इसमें, ठीक है। हम एक एक करके अब उसके हिसाब से हमें यहाँ पे डेटा समझ में आ जाएगा कि ऑनर्स में कितनी सीट्स बाकी हैं और प्रोग्राम में कितनी सीट्स बाकी हैं, ठीक है। उस हिसाब से हमें सारे पता चल जाएंगे एग्जैक्ट। अभी स्पेसिफिकली भी देख लेंगे एक बार, लेकिन पहले हम ऑनर्स के सारे पता कर लेते हैं। देखो ये लास्ट है, ठीक है, या लास्ट है, या ऑनर्स के तीन म्यूज़िक वाले भी सब्जेक्ट हैं, इन्हें भी ऐड कर ही लेते हैं, ठीक है। इसके बाद ऑनर्स में कुछ बचा नहीं है बीए में, ठीक है। ये एक, ये वोकेशनल स्टडीज़ की बाद में देखेंगे। चलो ऑनर्स के अप्लाई कर देते हैं। ऑनर्स के टोटल हमारे पास है five thousand seven one hundred seventy one seats हैं टोटल। ये देखो नीचे सम बना आ गया है, यहाँ पे टोटल समेशन नीचे लिखा आया है, देख सकते हो यहाँ पे जहाँ पे एरो घूम रहा है मेरा, यहाँ पे है five thousand one hundred seventy one. तो गाइज ये टोटल डेटा है आपका बीए प्रोग्राम का, मतलब सॉरी ऑनर्स के सब्जेक्ट्स। देखो ऑनर्स के सारे। अब पॉल साइंस इसमें से सबसे ज़्यादा पॉपुलर रहता है, तो पॉल साइंस को हम सिर्फ देखेंगे, पॉल साइंस ऑनर्स को देख लेते हैं, ठीक है, सिर्फ पॉल साइंस ऑनर्स को, ठीक है। वो हमारे लिए बीए देख लेते हैं, बी डॉट ए, ठीक है। इसमें आगे हम देख लेते हैं पॉल साइंस ऑनर्स, ठीक है। पॉल साइंस ऑनर्स को देख लेते हैं। पॉल साइंस में because वो सबकी ये रहा पॉल साइंस, ये रहा, ठीक है। इसको ओहो मैंने इसे सेलेक्ट नहीं किया, सबको हटाना था, ये डीसेलेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे पॉल साइंस ऑनर्स देखते हैं एक करके, ठीक है। फिर इसके बाद हम साइकोलॉजी देख लेंगे। साइकोलॉजी सबके इसके वो रहता है। पॉल साइंस में कितनी सीट्स बाकी हैं, देखो पॉल साइंस में सिर्फ और सिर्फ 512 सीट्स बाकी हैं। समेशन में नीचे आ चुका है, 512 सीट्स बाकी हैं पॉल साइंस में सारे कॉलेजेस के मिला के, ठीक है।
उसके बाद गाइस हम देखते हैं यहाँ पे साइकोलॉजी में देख सकते हैं पूरा डेटा एनालिसिस है भाई, ये पूरा डेटा दिखा रहा हूँ ए टू जेड, ठीक है, ए टू जेड। इसे डी सेलेक्ट कर देता हूँ पहले। अब यहाँ से पॉल साइंस ऑनर्स का देख लेते हैं हम, ठीक है, मतलब पॉल साइंस तो हो गया हमारा। अब यहाँ पे हम साइकोलॉजी देख लेते हैं। साइकोलॉजी सबका डिमांड रहता है, तो साइकोलॉजी में हमारी सिर्फ 62 सीट्स बाकी हैं, ओनली 62। और ये कैटेगरी भी देख लेना, ये कैटेगरी वाइज डिवाइडेड है सब, ठीक है। तो ओनली 62 सीट्स बाकी है भाई साइकोलॉजी में, ठीक है। प्रोग्राम मतलब ऑनर्स के कोर्सेज में, प्रोग्राम का नहीं बताया अभी, प्रोग्राम के भी अलग होंगे, ठीक है, और प्रोग्राम के उसमें भी ऑनर्स में बता रहा हूँ सिर्फ ये, अभी प्रोग्राम के भी अलग होंगे, ठीक है। तो अभी तो ये तो हो गया। आप जर्नलिज्म में देख सकते हैं, जर्नलिज्म हमारा कॉम्बिनेशन में नहीं मिलता है, वो नॉर्मली एक ही मिलता है, तो जर्नलिज्म देख लेते हैं। आ, ये मत डिसहार्टन मत हो जाना ये देख के कि पाँच सौ बारह सिक्सटी टू सीट्स खाली हैं, है ना, क्योंकि भाई वो कॉम्बिनेशन में भी मिल रहा है कई जगह वो सब्जेक्ट, ठीक है। तो अभी देखते हैं हम जर्नलिज्म का देख लेते हैं। जर्नलिज्म ये रहा, इसको हम क्लिक करते हैं। जर्नलिज्म में सिर्फ 52 सीट्स बाकी हैं जिन कॉलेजेस में अवेलेबल है, देख सकते हो ये रहे सारे कॉलेजेस अवेलेबल, और इनमें 52 सीट्स बाकी हैं, यहाँ समेशन में नीचे लिखा आ गया है, देख सकते हो, ठीक है। तो अभी ये हो गया हमारा। अब बीएससी में टोटल हम देख लेते हैं, बीएससी में टोटल कितनी सीट्स बाकी हैं वो देख लेते हैं, ठीक है। बी एस और यहाँ देख लेते हैं सारे कोर्सेज। बीएससी में ऑनर्स प्रोग्राम दोनों मैच करके मिक्स करके बता रहा हूँ, ठीक है। मैं बीएससी में एक राउंड ऑफ फिगर मिल जाएगी आपको टोटल। तो sixty one thousand seven seventy eight seats बाकी हैं बीएससी में, सारे जितने भी कॉलेजेस में सीट्स हैं सिक्स, और सबसे ज़्यादा सीट्स यहाँ पे देख सकते हो आपकी यहाँ पे देशबंधु कॉलेज में है तेरह और पंद्रह सीट्स यहाँ पे है देशबंधु कॉलेज में, देख सकते हो ये सिक्सटी वन। और इसमें इंदिरा गांधी, ये तो गई वो वाला इंस्टीट्यूट है तो अलग है ये चीज़ थोड़ा। इसमें देख सकते हो sixty one thousand sorry six six thousand one one hundred seventy eight seats बाकी हैं बी एस सी में। तो देख सकते हो इतनी guys six thousand one hundred seventy eight seats भाई आउट, मतलब लाइक दिमाग फूट गया मेरा। अब गाइस बी वोक की कोर्सेज की बात कर लेते हैं, ठीक है। बी वोकेशनल कोर्स, बी वो, ठीक है, ये रहे सारे बी वोक के कोर्सेज और ये लोड हो गए सारे बी वोक के कोर्सेज। और इसमें सी वी एस नहीं लोड हुआ है, एक उसे भी ऐड कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। सी वी एस लोड नहीं हुआ है, आ, वो वोकेशनल कोर्स है ना, वो भी वी ओ सी, ठीक है, ये रहे सारे वो वीओसी के सारे कोर्सेज ये लोड हो गए। हाँ अब अब सारे हो गए लोड। अब देखो ये आ गया सी वी एस, ठीक है। अभी 135 सीट्स बाकी हैं, 135 सीट्स बाकी हैं भी वोकेशनल कोर्स में, देख सकते हो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा, देख सकते हो, स्क्रीनशॉट्स भी ले सकते हो आप चाहें तो, ठीक है। उसके बाद हम देख सकते हैं भाई, इसके बाद हम दिखाता हूँ मैं आपको बीएससी हो गया, बीएलएड हो गया, ठीक है। बीएलएड क्या हो, बीएलएड को बीए प्रोग्राम में देख लेते हैं यार सबसे पहले, ठीक है। बीए प्रोग्राम की कितनी सीट्स बाकी हैं, ठीक है, ये ये बहुत ज़रूरी है प्रोग्राम, ठीक है। यहाँ पे सारे प्रोग्राम आ गए, देखो सब प्रोग्राम के प्रोग्राम के कोर्सेज आ गए जितने कॉम्बिनेशन थे। तो बीए प्रोग्राम में टोटल बीए प्रोग्राम के सारे कोर्सेज सारे के सारे लोड हो गए, सारे के सारे प्रोग्राम के, ओनली प्रोग्राम ओनली प्रोग्राम के सारे कोर्सेज मिला के आपकी three thousand three hundred fifty six seats हैं टोटल, इतनी ही बची हैं आपके प्रोग्राम के कोर्सेज में। तो गाइस आप देख सकते हो कितना लाइक डेटा अलग चल रहा है इस टाइम। और एक बैचलर ऑफ एजुकेशन देख लेते हैं यहाँ पे, वो बी एल एड है ना, बी एल एड वाला कुछ है, है वो अगर मिल जाए कहीं सब्जेक्ट तो ये रहा लास्ट में, हाँ मिल गया। वो सेलेक्टिंग में ना बी एल एड भी कई बच्चे करना चाहते हैं ना, तो वो मैंने लिखा हुआ था थंबनेल में, तो सारी चीज़ें बता दूं। तो बी एल एड में भाई देख सकते हो पचास सीट्स बाकी हैं, only fifty seats are left B L Ed में। जितने कॉलेज ये देखो सारे अरेंज करके इन लोगों ने दिखा दिए कि भाई इतनी सीट्स बाकी हैं। तो आपको डेटा एक राउंड पूरा एग्जैक्ट मिल गया, इससे आपको फिगर आउट करने में आसानी हो जाएगी कि आपको क्या करना है। समझ आ गया? देखो कितना स्मूथली काम हो गया और आपका एनालिसिस भी हो गया। तो अब गाइस हम चलते हैं नेक्स्ट आपका जो राउंड थ्री कब आएगा। देखो ड्यू ने एक्चुअली राउंड थ्री का तो इंटीमेशन दे दिया है, तो राउंड थ्री आपका सितंबर में आ सकता है, ठीक है, because अभी तो आपका ये अगस्त में तो सीन नहीं बनता। अगस्त में देखो लास्ट थर्टी अगस्त तक आपका राउंड टू ही चलेगा। और उसके बाद अगर सीट्स रह गई, जैसे कि मैंने बताया था सत्रह हज़ार सीट्स आपकी, सत्रह हज़ार कुछ सीट्स हैं, वो सीट्स थी सारी टोटल। और पूरी टोटल मान के चलो आप सत्रह में से अगर चौदह पंद्रह भी रह गई तो आपके स्पॉट्स राउंड लाए जाएंगे। और एक मेन चीज़, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पॉट राउंड में प्रेफरेंस शीट बनाने का तरीका बदल जाएगा, उसको तरीके को पूरा चेंज कर दिया जाएगा, उसमें कैसे बनाना है वो सब मेरे चैनल पे बताया जाएगा। और एक मेरे बैचेस हैं गाइज, वो भी आप चाहो तो ले सकते हो, मैं ऐसा कोई फोर्स नहीं कर रहा आपको, आप चाहो तो ले सकते हो, because उसमें क्या होगा मैं आपको पर्सनली गाइड करूँगा। तो गाइज़ ये सारी अपडेट्स थी, होप सो सब जो मैंने थंबनेल में दिखाया था सारी चीज़ें क्लियर कर दी, कुछ रहा तो नहीं है। और गाइज़ राउंड टू के रिजल्ट के लिए रेडी रहना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, ठीक है। अपडेट्स आती रहेंगी, तुरंत आएंगी, वीडियो आएगी, don't worry. तो ये वीडियो आपको होप सो बहुत हेल्प करी होगी समझने में दिल्ली यूनिवर्सिटी में क्या क्या सीन चल रहा है, ठीक है। तो अगर इसके रिगार्डिंग आपकी कोई भी क्वेरी हो, कमेंट सेक्शन आपके लिए हमेशा ओपन है। Delhi University में एडमिशन लेना चाहते हो लेकिन आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, बहुत सारे यूट्यूबर्स के पास ट्राई कर लिया, सब कर लिया, लेकिन इफ़ेक्टिव कुछ नहीं मिल रहा, तो गाइज़ यहाँ आइए, ये तीन बैचेस लेके आया हूँ आपके लिए जिसमें मैं आपको अलग-अलग प्रोवाइड करूँगा गाइडेंस, ठीक है। एक में पहले वाले बैच में सिक्स डबल नाइन वाले में गाइडेंस होगी सिर्फ, जिसमें मैं आपको सारी टिप एंड ट्रिक्स बताऊँगा, लेकिन करके नहीं दूंगा अपनी तरफ से प्रेफरेंस शीट में काम, ठीक है। दूसरे बैच में आपको गाइडेंस प्लस प्रेफरेंस शीट दोनों पे काम करके दूंगा मैं अपनी तरफ से फोर डब फोर्टीन नाइन में। और तीसरे में आपकी इमरजेंसी में मैं हेल्प करूंगा। इन इन पैक्स को ज्वाइन करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, टेलीग्राम पे Delhi University R E G N S O L, simple आपको टेलीग्राम ओपन करना है, अपने टेलीग्राम में लिखना Delhi University और इस ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। वहाँ आपको कैसे इसको ज्वाइन करना है वो सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी।